हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? I hope सभी अच्छे होंगे। सो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ca की मिड रेंजेस के बारे में। ca ने अपनी नई मिड रेंज लॉन्च कर दी है जो कि वर्जन टू के नाम से आएंगी। पुरानी वाली भी कंटिन्यूड रहेंगी, प्लस ये नई वाली भी लॉन्च हो चुकी है जिसमें कई इम्प्रूवमेंट्स करी है ca ने। तो करते हैं एक बार इसको अनबॉक्स। तो पैकेजिंग बिल्कुल सेम है। अगर आप ऑर्डर करते हो तो इसमें आपको पैकेजिंग का थोड़ा सा अलग हिसाब हो जाएगा, क्योंकि तब वहाँ पे हम फोम वगैरह डाल के भेजेंगे जिससे कि डैमेज ना हो। एक बार इसको मैं बाहर निकाल लेता हूँ। सो, यहाँ आ चुकी है ca की midrange जो कि एक सौ पचास what R M S की है। इवन इसको आप एक सौ पचास से ज़्यादा भी दे सकते हो, ये झेल जाएंगे बहुत आराम से। अब बात करें इसमें इम्प्रूवमेंट्स की, तो इम्प्रूवमेंट में सबसे पहले तो आप इसका कलर देख सकते हो कि पहले जैसे ब्लैक पे आती थी एंड ऑरेंज पे आती थी, तो अब इन्होंने चेसी जो है इसको ब्लू कर दिया है इसकी स्पीकर की। और अगर हम इसको पीछे रखें तो यहाँ आप देख सकते हो ca की लोगो एंड ब्रांडिंग मिल जाएगी। midrange speaker यहाँ पे इसमें इसका मॉडल नंबर जो कि C A six point five V one sixty five M R रहने वाला है। बाकी अगेन ये कॉयल को ठंडा रखने के लिए, इसकी वेंटिलेशन के लिए ये दिया गया है। इसकी बात करें अगेन तो इसमें टर्मिनल्स दिए हुए हैं, कोई पुश टर्मिनल वगैरह नहीं है, नॉर्मल टर्मिनल जिसको जिस पे आप सोल्डर कर सकते हो, इवन थिम्बल्स भी अटैच कर सकते हो। और इसके स्पाइडर की बात करें सो ये स्पाइडर भी इम्प्रूव करा गया है पहले की मिड रेंजेस से। एंड फ्रंट से देखने में अगेन ये पेपर कोन रहने वाला है एंड इसकी सराउंड है वो भी पेपर सराउंड ही है I guess. And ये जो डस्ट कैप है ये शायद प्लास्टिक में हमें देखने को मिलती है, जैसा कि आप थोड़ा देख सकते हो। बाकी ये जो ca का लोगो है ये रेडियम में है, तो ये ग्लो भी करता है अगर इस पर हम फ्लैश मारेंगे तो। एंड इसकी साइड्स की बात करें तो साइड में यहाँ पे पहले जैसे वो हमें रबर का या थर्माकोल सा कुछ ऐसा कुछ वो मिलता था सॉफ्ट मटीरियल, बट अब यहाँ पे इन्होंने प्लास्टिक रिंग का यूज़ करा है जो कि इसको बहुत एक अच्छी लुक दे रहा है एंड एक प्रीमियम चीज़ भी लग रही है। प्लस इसका जो Magnet साइज़ है इसमें एक सौ पैंसठ एम आर वाले में Magnet साइज़ इसका बड़ा कर दिया है। मैं आपको पुरानी मिड रेंजेस भी दिखाता हूँ ca की कि वो कैसी है, जो कि मैं अभी गाड़ी में रन कर रहा हूँ। सो, यहाँ पे मेरे पास पुरानी वाली जो ca की एक सौ पचास what R M S की midrange थी वो, तो इसकी आप सबसे पहले तो माइंड मत करना जिस कंडीशन में है, क्योंकि ये दरवाज़ों में लगी हुई थी एंड मैंने दर, गाड़ी के दरवाज़ों के अंदर अपना जो रिंग्स होती है जिससे कि बारिश का पानी वगैरह इसको अफेक्ट ना करे वो नहीं लगा रखा था, जिसको लोग कई नामों से कहते हैं रेन गार्ड या कुछ भी। तो इसकी सबसे पहले तो आप माउंटिंग हाइट देख सकते हो कितनी ज़्यादा रहने वाली है। एंड ये जो नई वाली मिड रेंजेस हैं इनकी माउंटिंग हाइट जो है वो कम है।
तो आपको एक बारी साइड बाय साइड भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सो यहाँ पे आप इसका साइड बाय साइड कंपैरिजन देख सकते हो कि इसकी माउंटिंग हाइट उतनी ज़्यादा नहीं है, जिससे कि क्या फ़ायदा होगा इससे हमारा कि कई गाड़ियों में क्या होता था, शीशा डाउन करने पे हमारी ये जो ये Magnet के पीछे वाला जो पार्ट था ये अटकता था, जिससे कभी-कभी शीशा ऊपर नीचे करने में दिक्कत आती थी। तो अब ये दिक्कत नहीं आने वाली इनके साथ, क्योंकि इसकी आप प्लेट देख सकते हो पतली कर दी गई है। ये आफ्टर बहुत R and D and research के बाद करा है इन्होंने। और अगर इसके Magnet की बात करें तो ये आप इसका Magnet का साइज़ देख सकते हो कि इसका Magnet का साइज़ छोटा है एंड इसका Magnet का साइज़ अपेरेंटली बड़ा मिलने वाला है हमें। एंड ऊपर से लुक कुछ ऐसी है इनकी। बात करें एक बारी फ्रंट से, फ्रंट में अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो यहाँ पे भी आपको पेपर कैप ही मिलती है, बट यहाँ पे अभी प्लास्टिक कैप हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो फ्रंट लुक की अगर बात करें तो फ्रंट लुक पहले ऐसी हुआ करती थी, ये रबर का आपको कुछ फोम टाइप सा देखने को मिलता था पहले, जो कि अब प्लास्टिक का कर दिया इन्होंने, जो कि एक प्रीमियम लुक हमको देता है। तो अब नीचे से अगेन मैं आपको माउंटिंग डेप्थ दिखा देता हूँ कि इसकी कितनी कम रहती है। एंड ये पुरानी वाली मिड रेंजेस है एंड ये नई वाली है जो अभी अभी लॉन्च हुई है। बाकी कंपैरिजन में जो मैं ये यूज़ कर रहा हूँ अपनी गाड़ी में, इसको सबसे पहले अब करते हैं रिमूव, रिमूव करके इंस्टॉल करते हैं इन्हें एंड बात करते हैं कैसा आउटपुट इसका रहने वाला है। एंड लास्ट में बात करेंगे इसकी प्राइसिंग की कि किस प्राइस में हमें देखने को अवेलेबल होता है।
पे खोल दिया है पूरे दरवाजे एंड वहाँ पे आप देख सकते हो वहाँ से मैंने मिड रेंज रिमूव कर दी, ca की लगी हुई थी मिड रेंजेस। सो अब यहाँ पे डालेंगे वन फिफ्टी वाली हटा के, जो अभी भी वन फिफ्टी what ही होगी बट वो दूसरा मॉडल नंबर होने वाला है, और जो इम्प्रूव्ड मिड रेंज है वो इंस्टॉल करेंगे यहाँ पे।
सो फाइनली कर दिया यहाँ पे इंस्टॉल। एंड एक बारी मैं आपको इसकी भी सेटिंग दिखा देता हूँ कि खाली हमारे फ्रंट वाले speakers ही फंक्शनल हैं अभी, जो रेयर speakers हैं इसको कर रखा है अभी फॉर the timing के लिए ऑफ। एंड करते हैं एक बार।
I'm all the sins that you can't confess. I'm just your ghost if we're not undressed. Part of me wish that we never met, but you act like we never. Got too wasted in the bathroom of your parents' house. When you kissed me in the backseat of a taxi ride. And we said things that were cheesy, but we meant them, there were feelings, and now you deny it. Now you deny it. You're in love with the idea of me, but you're not in my reality. Find it hard to even picture it, 'cause my reality is your reality, no.
सो एक बारी प्ले करके देखते हैं नॉर्मली कैसी इसकी आवाज़ रहने वाली है अगर आप नॉर्मल गाड़ी में सुनते हो इन cabin.
But you were never there, you were never there. Hey, you give me roses, set me apart. All I felt was bliss, but you were never there, you were never. I want us to be what we be this night. Baby, just another fight, but you don't wanna see me cry. There is no way that it's never going there. I think it better and I swear I'll follow you no matter where. Hmm. Think you better run I swear. Follow you no matter where. Think you better run I swear. Follow you no matter where.
अगर हम बात करें इन मिड रेंजेस के ऊपर, तो मिड रेंज हम कहाँ कहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। सो मिड रेंज हम उस जगह यूज़ कर सकते हैं जहाँ पे हमें थोड़ी सी ज़्यादा लाउडनेस और वोकल्स चाहिए होते हैं, उस जगह पे हम मिड रेंज का इस्तेमाल करते हैं। मिड रेंज और कंपोनेंट्स को आप ऑलमोस्ट सेम मत समझना, क्योंकि मिड रेंज का फंक्शन अलग होता है एंड कंपोनेंट्स एक अलग ही आउटपुट देते हैं। अगर आप सोच रहे हो कि कंपोनेंट से अच्छे मिड रेंज बच जाएंगे तो ये चीज़ नहीं हो सकती। मिड रेंज चलाने के लिए भी आपको सुपर ट्वीटर चाहिए होंगे जो हमारी हाई फ्रीक्वेंसीज निकालेंगे, एंड ये जो इसके नीचे की फ्रीक्वेंसीज है बहुत अच्छे से निकाल सकते हैं। बट इनमें ये नुकसान होता है कि ये बेस नहीं दे सकते, जैसे कि कंपोनेंट हल्का हल्का बेस हमको दे देते हैं। मिड रेंज आपकी बेस्ट साउंड जो करती है वो करती है अपने आठ सौ what R M S के सेटअप्स में। आठ सौ से ऊपर जितने भी आप सेटअप करो उसमें आप मिड रेंज बहुत परफेक्टली सुन सकते हो एंड बहुत अच्छा एक्सपीरियंस आपका रहने वाला है। रही बात अगर इस प्रोडक्ट की फिनिशिंग की, तो फिनिशिंग प्रोडक्ट की आप देख सकते हो कैसी हमें देखने को मिल जाती है। एंड इवन थोड़ा और पास से भी दिखाता हूँ।
सो अगर अब बात करें इन मिड रेंजेस के प्राइस की, सो ये मिड रेंज आपको थर्टी एट हंड्रेड रुपीज़ की पड़ेगी, जो कि एक्सक्लूडिंग शिपिंग रहने वाला है। शिपिंग कॉस्ट आपको अलग से इसमें देनी पड़ेगी। आप ऑल ओवर इंडिया कहीं से भी मंगवा सकते हो। बाकी अगेन इसका मॉडल नंबर मैं फिर से दिखा देता हूँ आपको, C A six point five V two one sixty five M R रहने वाला है। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगे तो thanks for watching.